नमस्कार दोस्तों, अगर आपको एक बढ़िया सा deep freezer लेना है कमर्शियल यूज के लिए तो इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तीन सबसे बढ़िया deep Freezers जो कि आप खरीद सकते हो। तो इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो शुरू करते हैं नंबर तीन पे जो सबसे बढ़िया deep freezer आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है गोदरेज का single door convertible deep freezer, ये कुछ देखने में ऐसा है। और तो ये एक single door वाला deep freezer है जो कि आप ले सकते हो। इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है पच्चीस हजार तीन सौ रुपये यानी twenty five thousand three hundred rupees में। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बता देना चाहूँगा कि यहाँ पे जितने भी deep Freezers की प्राइसेस मैं आपको बताऊंगा, हो सकता है बाद में जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इनका प्राइस थोड़ा सा चेंज हो जाए। तो इसके लिए मैंने हर एक deep freezer का नीचे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Best Buy Links दे के रखा है इन सभी का, वहां पे जाके आप इन deep Freezers को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और फिर इनको खरीद भी सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं, ये जो गोदरेज का deep freezer है इसका हम लोग करते हैं रिव्यू और जानते हैं इसके बारे में। तो इसका जो कैपेसिटी है दो सौ लीटर का ये एस टाइप deep freezer है और इसमें आपको फाइव साइड कूलिंग देखने को मिलता है। इसका जो कूलिंग कॉइल्स है उसके चारों वॉल में तो रहता ही है और उसके बेस में भी कूलिंग कॉइल्स जो है रहता है, जिसके वजह से आपको यूनिफॉर्म और बहुत ही फास्ट कूलिंग मिलता है। डी शेपेड जो कूलिंग कॉइल्स इसके अंदर है वो हीट एक्सचेंज में बहुत ही मदद करता है, सरफेस एरिया को कूल करता है हीट एक्सचेंज के द्वारा। तो जो कूलिंग टेम्परेचर है माइनस ट्वेंटी सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड से लेके प्लस एट डिग्री सेंटीग्रेड तक आपको मिल जाता है, जिसके वजह से आप वैरायटी ऑफ आइटम्स यहाँ पे स्टोर कर सकते हो। तो ये जो फ्रीजर है इसका जो पीयूएफ इंसुलेशन है वो काफ़ी मोटा है, सेवेंटी एम एम का है। तो इवन अगर पावर कट हो जाता है लंबे टाइम तक तो कूलिंग को ये रिटेन करके रखता है। इनबिल्ट एक एलईडी लाइटिंग भी इसमें दिया गया है, जिसके वजह से फ्रीजर के अंदर जो है काफ़ी लाइटन अप रहता है जब भी आप इसे ओपन करते हो। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे दूसरे नंबर पे जो सबसे बढ़िया चेस्ट टाइप deep freezer आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Blue Star का C H F three hundred double door deep freezer, ये तो ये एक double door deep freezer है। इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है पच्चीस हजार चार सौ रुपये, twenty five thousand four hundred rupees में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और करते हैं रिव्यू इस Blue Star की double door deep freezer का। तो ये जो double door deep freezer है इसमें आपको लॉक एंड की सिस्टम देखने को मिल जाता है और इसके अंदर भी आपको इनबिल्ट लाइटिंग देखने को मिलता है। कैपेसिटी है इसका 285 लीटर्स का और इसमें इसके नीचे आपको एक हेवी ड्यूटी कैस्टर व्हील्स भी देखने को मिल जाता है, जिसके मदद से आप इस फ्रीजर को एक जगह से दूसरे जगह पे लेके जा सकते हो। High density polyurethane foam insulation यानी पीयूएफ इंसुलेशन इसमें दिया गया है। कूलनेस को लॉक कर रखता है लंबे समय तक। अगर पावर कट्स हो जाता है या एक्सट्रीम वेदर कंडीशन में जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो उस टाइम पे ये जो है काम आता है। तो इसके ऊपर आपको एक जिंक का प्रोटेक्टिव प्री कोटिंग मिल जाता है जो कि रस्ट और कोरोशन से इसको बचाता है। तो इसमें जो है दो आपको डोर्स मिल जाते हैं फ्रीजर का, तो इसके वजह से आपको जो भी डोर ओपन करना है वो आप ओपन कर सकते हो, दूसरा बंद रहता है। इसके वजह से कूलिंग लॉस जो है काफ़ी मिनिमम होता है इसमें।
आगे बढ़ते हैं यहाँ पे नंबर वन पे जो सबसे बढ़िया यहाँ पे deep freezer आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है वो वोल्टास का C F H T double door deep freezer. तो ये कुछ दिखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है पच्चीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये यानी twenty five thousand three hundred fifty rupees में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और करते हैं रिव्यू इस वोल्टास की double door deep freezer का। तो ये जो double door deep freezer है इसका जो लुक्स है काफ़ी बढ़िया लुक्स आपको इसमें मिल जाता है, ग्रे और वाइट में आता है। कैपेसिटी जो है इसका काफ़ी ज़्यादा है, 320 लीटर का ये deep freezer है। इसके अंदर आपको जो एल्यूमिनियम इनर लाइनर देखने को मिल जाता है वो जो है फूड प्रोडक्ट्स जो आप स्टोर करते हो उसकी हाइजीन मेंटेन करने में मदद करता है और आप इजीली और इसलिए आप कई सारे फूड प्रोडक्ट्स को इजीली इसमें स्टोर कर सकते हो। तो जो UV grade plastic material use किया गया है इस deep freezer की बाहर के साइड पे, उसके वजह से इसका जो लुक्स है वो काफ़ी लंबे समय तक इंटैक्ट रखता है और लंबे समय तक ये अच्छा रहता है। तो इसके अंदर आपको एक स्प्रिंग लोडेड हिंजेस देखने को मिल जाता है जो कि इस deep freezer की डोर को ओपन और क्लोज करने में मदद करता है और डोर लॉक फीचर भी इसमें दिया गया है। तो अगर आपको डोर को लॉक करके कहीं पे जाना है तो वो डोर लॉक भी आप कर सकते हो अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो। तो ये था सबसे बढ़िया तीन डीप फ्रीजर्स जो कि आप खरीद सकते हो। इन सभी की जो Best Buy Links है मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, वहां पे जाके आप इन सारे डीप फ्रीजर्स को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और फिर उनको खरीद भी सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर इन deep freezer से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।